31 माज 2014 को 55 लाग करोड था वो 155 लाग करोड कैसे हो गया मैंने कई बार इस पटल से राइजिंग पौवर्टी की बात करी कि आज हिंदुस्तान में दुनिया में सबसे ज़्यादा गरीब हमारे देश में निवास करते हैं नमश्कार साथियों आज 22 जन्वरी है और 8-9 दिन बाद मोदी सरकार का इस कारेकाल का अंतिम बजट प्रस्तुत होने वाला है क्या उस बजट में इश्यूज है हम विस्तार से उनके बारे में समय समय पर अपनी बात करते आए है पर आज जो इश्यू हम आपके सामने लेके आए है वो देश पर कर्ज की इस्तिती दा डेट ओन इंडिया और ये कर्ज की इस्तिती इतनी भयानक बन चुकी है मैं जो आप आकड़े आपके सामने रख रहा हूं कि आपको जानके ताज्यूब होगा कि हम में से बैठावा प्रती एक व्यक्ति हमारे उपर एक लाख नौ अजार रुपे का कर्ज है जो हमने नहीं लिया है आपने नहीं लिया एक लाख नौ अजार का हमारे बिहाफ पर भारत सरकार ने हमारे उपर एक लाख नौजार रुपे का कर्ज चड़ाया हुआ है प्रती हिंदुस्तानी पर पहले कितना था कितना नौ साल में बढ़ा है सारे का आकड़ा लेके आया हूँ आपके और मेरे और कोई भी विवेक्शिल व्यक्ति के मन में यह जरूर आएगा कि भई कर्ज लिया है तो आर्थिक विकास के कारियों में लग रहा होगा पर यह कर्ज आपके मेरे उपर एक लाग नौजार रुपे का कर्ज तो है पर इस कर्ज का फाइदा हमें नहीं मिल रहा क्योंकि जो ग्रोथ मॉडल है देश का वो के शेप्ड रिकवरी मॉडल है के अंग्रेजी में जो शब्द है ना के मतलब हम जो ग्रो कर रहे थे नोट बंदी के बाद नीचे आए गलत तरीके से जी एस्टी लगाने से और नीचे आए ताला बंदी के बाद फिर और नीचे आए पर फिर जो बड़े वो सिरफ वो लोग बड़े जिनक्या जिनकी डिटेल्स अभी चार-पांस दिन पहले ऑक्सफर्म की रिपोर्ट में आया कि हिंदुस्तान में ये ताजूप की बात है कि हमारे देश में पांच परसेंट जो लोग है उनके पास साथ प्रतिशत संपत्य है और जो बॉटम 50 परसेंट जो लोग हैं देश के 140 करोड में से मैं गणना करूं तो जो सतर करोड लोग जो नीचे वाले हैं उनके पास मात्र तीन प्रतिशत देश की संपत्या है तो पांच परसेंट अगर मैं कैलकुलेट करूं तो 140 का मतलब साथ करोड लोगों के पास देश की 60 प्रतिशत से ज्यादा संपत्या है और ऐसा नहीं है कि ये लोग जो जिनके पास 5 परसेंट जिनके पास 60 प्रतिशत से ज्यादा संपत्या है वो देश को ज्यादा कर देते हो ऐसा नहीं है कर हम जो बॉटम 50 प्रतिशत के लोग है जो मिडल इंकम ग्रूप और लो प्रतिशत है मतलब जो bottom 50 प्रतिशत जो 3% देश के assets को hold करता है वो देश के GST में 64% पैसा देता है और जो 5% जो देश के 60% संपत्यों को hold करता है वो GST में उनका contribution मात्र 3% है 3% जो first 10% जो देश की जनसंक्या है तो यह जो case-shaped recovery model है इसमें जो modinomics है उसके लिए हम यही कहेंगे rising debt, rising unemployment and rising inequality जबकि rise किसका होना चीए था जीडिपी का, rise किसका होना चीए था per capita income का, rise किसका होना चीए था कि हमारी rating जो hunger index में है वो हमारी rating मतलब बढ़नी चाहिए थी, नीचे आनी चाहिए थी तो कुल मिलाके जो आज की जो press वारता है वो देश की debt के उपर है अब मैं विस्तार से एक एक बिंदू जो मैंने मुख्य बिंदू आपके सामने रखे विस्तार से एक एक बिंदू पर अपनी बात कहूंगा जब मोधी सरकार ने सत्ता संबाली तो देश के उपर टोटल कर्ज था पच्पन लाग करोड रुपया 55 लाग करोड रुपया और दो हजार 23 मार्ज 31 को अनुमानित है बारत सरकार क मांकरा दे रहा हूं अनुमानित है 155 लाग करोड रुपया मतलब 55 लाग करोड रुपया हुआ सन 1947 से लेके मार्च 31 2014 तक और मार्च 31 2014 से लेकर मार्च 31 2023 में हो गया 55 का 105 लाग करोड आजादी से लेकर 2014 तक प्रती देशवासी पर कर्ज था 43,000 रुपया जो मार्च 23 में भारच सरकार के आखडों के अनुसार रहने का अनुमानित है एक लाग 9,373 रुपया और मैंने पिछले 9 साल का पूरा आखडा बनाया एक टेबल आपके सामने रखूँगा इस टेबल में प्रती वर्ष बारच सरकार ने कितना कर्ज लिया और पर कैपिता कर्ज देशवासियों पर कैसे चड़ा जो मार्च 2014 में 55 लाग करोड का कर्ज था वो 155 लाग करोड का कैसे हो गया मोदी जी मोदी जी ऐसा क्या हुआ कि पिछले 9 सालों में जो कर्ज है वो धाई गुना से भी ज़्यादा बढ़ा है 43,124 रुपय से बढ़कर 1,9,370 रुपया पिछले 9 सालों में प्रती हिंदुस्तानी पर कर्ज बढ़ा है 66,250 रुपय 66,249 is the increase per capita debt on every Indian in our country कि ऐसा क्या हुआ कि 55,155,000,000,000 करोड रुपया हो गया जो टोटल कर्ज 31 मास 2014 को 55,000,000,000 करोड था वो 155,000,000,000 करोड कैसे हो गया और यह पैसा किसके उपयोग में आया उसका ब्योरा दे देता हूं मैंने कई बार राइजिंग उनेप्लोईमेंट की बात करी मैंने कई बार इस पटल से राइजिंग पौवर्टी की बात करी कि आज हिंदुस्तान में दुनिया में सबसे ज़्यादा गरीब हमारे देश में निवास करते हैं पर आज आपको राइजिंग इनिक्वेलिटी की बात बताता हूँ कि ये कर्ज हम ले रहे हैं हमारे प्रत्येक देश्वासी के उपर चड़ रहा है एक लाख नौजार 373 रुपया हम में से प्रत्येक हिंदुस्तानी पर चड़ गया पर उस कर्ज का फाइदा हमें नहीं मिल रहा है पाइदा मिल रहा है चंद लोगों को जिनकी वेल्थ बढ़ रही है बाकी सब लोगों की वेल्थ कम होती जा रही है और ये मैं नहीं कह रहा जो मैंने आपको 55 लाख करोड से 155 लाख करोड बता है ये भारत सरकार का अकड़ा है जो मैं अब आपको ओक्स्वम की रिपोर्ट के अनुसार पढ़के सुनाता हूँ कि देश के 5 प्रतिशत अमीर लोगों के पास देश की 60 प्रतिशत से ज़्यादा संपत्ती है और नीचे के 50 परसेंट लोगों के पास देश की मात्र तीन प्रतिशत संपत्ती है तीन परसेंट वेल्थ है पर ये नीचे के 50 परसेंट जिनके पास 15% वेल्थ है वो GST देते हैं देश की 64% वहीं से आ रही है और जो उपर के 10 परतिशत अमीर लोग है जिनके पास देश की 70-80 परतिशत की वेल्थ है वो GST देते हैं मात्र 3% मतलब अगर 100 रुपय GST खटी होती है तो जो नीचे के 50 परतिशत लोग है उनकी तरफ से 64 रुपय खटी होती है और जो वेल्थी लोग है जिनके पास देश की 60 परतिशत से ज्यादा संपत्ती है वो सिरफ 3% GDP देते हैं तो कर्ज ले रहे हैं हम सब लोग आप लोग मैं हम जैसे करोड़ों लोग बेरोजगारी की बात ही नहीं कर रहा है उसका विश्व रिकॉर्ड तो रोज बढ़ता जा रहा है कर्ज हमारे उपर चड़ रहा है और फायदा उसकर्ज का किनको ओ रहा है उन खरपपतियों को जिनकी संख्या दिन बदिन प्रत्य वर्ष बढ़ती जारी है रिपोर्ट आती है कि इस वर्ष भारस्त में इतने खरपपती होगे पर रिपोर्ट अभी यह नहीं आ रही कि करोना के दौरान जितने लोग दुनिया में गरीबी में गए उन में से 89 प्रतिशत लोग हिंदुस्तान के थे तो यह के शेव्ड जो मॉडल है जिसने high debt, high unemployment, high inflation and high inequality जबकि high क्या होना चाहिए था high per capita income, high GDP, high rankings on the global platforms वो high होना चाहिए था वहाँ पे हम रोज नीचे गिर रहे हैं और हमने बढ़ा किसको रहे हैं प्रतिव्यक्ति कर्ज को जो पिछले 9 साल में धाई गुना से ज़्यादा बढ़ गया और अगर हम कुल कर्ज की बात देखें तो कुल कर्ज देश के उपर पौन भी देश पर बढ़ सकता है इसमें क्या है उसका भी अध्यन करके आपके सामने लाया हूं कि अगर हम हमारा कंपेरिजन हम जैसे एमर्जिंग एकॉनोमी से करें हमारा जीडीपी के अनुपात में हमारा कर्ज है तेरहासी परतिशत 83 परसेंट डेट एज परसेंटेज ऑफ जीडीपी और दुनिया की एमर्जिंग एकॉनोमी इस क्योंकि भारत एक एमर्जिंग एकॉनोमी जो आएमेफ का आकड़ा है उनका प्रतिशत एवरेज आता है साड़े चौसट प्रतिशत तो मोजी जी ये बीस प्रतिशत ज्यादा कर्ज क्यों ले रहे हो आप जीडीपी के जो दूसरे देशों को उसकी जरूरत क्यों नहीं पढ़ रही है जो आपको पढ़ रही है और इस कर्ज जो हर व्यक्ति के उपर जो आपने एक लाक नो आजा 373 रुपे का कर्ज चड़ाया उसका फायदा उन व्यक्तियों को क्यों नहीं मिल रहा है उसका फायदा सिरफ खरपतियों को क्यों मिल रहा है देश में इनिक्वेलिटी को क्यों ये कर्ज बढ़ा रहा है तो इस बाबत हमारे तीन सवाल है कि देश में जो प्रतिव्यक्ति क कर्ज 43,124 रुपिय था 2014 में वो 2023 में 1,09,373 रुपिय मतलब नौ साल में 2.53 टाइम्स क्यों बढ़ा पहला सवाज दूसरा कि आजादी से लेकर 2014 तक 55,00,00 करोड कुल कर्ज और 2014 से 2023 तक 155,00,00 करोड कुल कर्ज मतलब पौने तीन गुना से ज़्यादा की बढ़ोतरी क्यों हुई मोदी जी नंबर तीन कि ये इस गर्ज का फायदा देशवासियों को क्यों नहीं मिल रहा है क्यों हमारी देश का जो विकास का मॉडल है वो K-shaped है वो V-shaped दुनिया के सारे देश करोना में नीचे आए पर सभी पूरी population उपर उठी पर हमारे यहां हम नीचे तो सब आगे पर उपर सिरफ खरपती उठ रहे हम लोग नहीं उठ पा रहे हैं तो मोधी जी यह K-shaped recovery economic model को कैसे बंद किया जाएगा क्योंकि 50% population जो कि मात्र तीन परतिशत wealth को own करती है पर GST देश का 64% वो देती है ऐसा क्यों तो यही हमारे तीन मुख्य प्रश्न थे मैं आपके सवाल लूँ उससे पहले बहुत संक्षिप्त में अंग्रेजी में अपनी बात कहूंगा Modi government is burying our future generation in debt. Debt per capita or debt per Indian increased from rupees 43,124 as on March 31st 2014 to rupees 1,09,373 as on March 31st 2023. In last nine years we had a growth of 2.53 times on debt per capita. Modi nomics means K-shaped recovery, K-shaped recovery means all of us went down but only billionaires are going up. Why the entire country is not going up? So K-shaped recovery is the Mool Mantra of Modi nomics which means rising debt, rising unemployment and rising inequality. The total outstanding debt of government of India as on March 31st 2014 was 55.87 lakh crore. In last nine years that had been increased from 55 to 155 lakh crore rupees. means a jump of more than 2.75 times and per capita debt jump was more than 2.53 times. So as per IMF our debt to GDP was 83% in 2022 but emerging market and all developed economies average was 64.5%. Why Modiji? We have to survive only on debt. What is the reason? And why the entire population is not having the benefit of this consistent increase in the debt? As per Oxfam report, the wealthiest 5% in our country own more than 60% of the country's wealth while the bottom half together share just 3% of the wealth. On the other side, 64% of the GST came from the bottom 50% population and only 3% of the total GST collection comes from the top 10% of the people of our country. Why we are having such an income inequality? Why this rise in debt which is on each one of us but the benefit of this is taken away by only few people? In this regard, we had three specific questions. First, why was debt per Indian increase from Rs. 43,124 as on 31st March 2014 to Rs. 1,09,373 as on 31st March 2023 in the last 9 years? A jump of 2.53 times. What is the reason? Number 2. From 1947 till March 31st 2014, the total debt of the Government of India was 55 lakh crore. But from March 2014 to March 2023, estimated debt had increased from 55 lakh crore to 155 lakh crore. A jump of 2.77 times. Why? And last but not least, why is the money borrowed? It's just helping in a case-shaped recovery. Means, we are taking the money and we don't have benefit. Why we are having a case-shaped recovery model with 50% population, owning only 3% of the country's wealth, is paying 64% of the total GST collection. Why? We want answers from Modiji on all these three questions.